आप देख रहे हैं Khabar Fast, तेज खबर, पैनी नजर।
युवाओं की बात को हम सुनना चाहते हैं क्योंकि इस युवा देश को आपकी बात ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगी। क्या लगता है आपको कि कानून को देखिए सरकार की तरफ से, जो मैं वही सवाल आपके साथ दोहरा रही हूँ कि सरकार चाह रही है कि हम संशोधन करने के लिए तैयार हैं, हम उन सब पॉइंट पर संशोधन करने के लिए तैयार हैं जो आपको ऑब्जेक्शंस है, लेकिन किसान जो नेता है उनकी तरफ से ये मांग है कि आप इस कानून को रद्द कीजिए। वजह मैं जानना चाहती हूँ।
वजह मैम बड़ी क्लियर है, दो वजह हैं इसकी। एक तो ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, हमें हमारे संविधान की बेसिक स्ट्रक्चर के अगेंस्ट है, क्योंकि ये इन्होंने कंकरेंट लिस्ट में से तैंतीस धारा के आ, को यूज़ करके ये कानून को बनाया है जो कि राज्यों का विषय है। आज अगर हम इसमें संशोधन मान के संशोधन मान के अमेंडमेंट मान के चले जाते हैं तो ये मान्य हो जाएगा कि जो सेंटर है वो स्टेट सब्जेक्ट पे लॉ बना सकती है। तो आगे दस कानून और भी हमारे ऊपर थोप देंगे, हम बार बार यहाँ नहीं आ सकते, ऐसा आंदोलन हम बार बार नहीं कर सकते। तो ये मान्य हो जाएगा कि सेंटर जो है वो किसी भी स्टेट के अधिकार को, कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट कर सकती है। तो हम दस दस कानून के बाद दस दस आंदोलन दोबारा दोबारा थोड़ी करते रहेंगे। तो हमें ये रद्द ही कराना है क्योंकि ये बेसिकली गलत है। एक second second thing is this ma'am, अगर ये संशोधन करके हमें लॉलीपॉप दे के यहाँ से भगा देते हैं, हमें भेज देते हैं और अगर हम उस पर मान्य हो जाते हैं, सहमत हो जाते हैं, तो ये बाद में दो साल बाद जब किसान यूनियन ठंडे पड़ जाएंगे, सब ठंडे पड़ जाएंगे, तो एक एक नोटिफिकेशन निकाल के एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के साथ रूल्स को अमेंड करते हुए रूल्स ऐड करते जाएंगे, एक एक चीज़ को ऐड करते जाएंगे। जब एक एक चीज़ होगी, आज इन्होंने इतनी बड़ी गलती कर दी जिसमें इन्होंने नौ दस बड़ी गलतियां कर दी, कोर्ट का अधिकार हमसे छीन लिया, मंडीकरण को एक्स्ट्रा टैक्स दे दिया, टैक्स जो उनको छूट दे दी जो प्राइवेट मंडियां हैं। तो इतनी सारी बड़ी बड़ी गलतियों की वजह से ये आंदोलन खड़ा हुआ है। जब वो एक एक चीज़ करेंगे तब हम इतना रोष और इतना गुस्सा पब्लिक में आएगा नहीं। और वो एक एक चीज़ को, ये उनका दस साल का प्लान है, दो साल बाद एक चीज़ लाएंगे नोटिफिकेशन के साथ, और फिर दो साल बाद एक चीज़ लाएंगे, फिर दो साल बाद एक चीज़ लाएंगे। धीरे धीरे लोगों को अपना गुलाम बनाना चाहते हैं। हम इसको एक साथ रद्द कराएंगे क्योंकि ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, और अगर ये ज़िंदा रह गया तो बाद में ये मर, जो मरा हुआ सांप है ये फिर ज़िंदा कर लेंगे, क्योंकि नोटिफिकेशन का एक आ, इनके पास रूल होता है, उसके थ्रू ये कोई भी रूल बना के इनको दोबारा लोकसभा में पास कराने की उसको ज़रूरत नहीं होती। उसको सीधा सीधा, जैसे हमारे जो आरटीआई एक्ट बना हुआ है, वो एक्ट तो है चार पाँच पेज का, लेकिन उसमें कौन अफसर कहाँ बैठेगा, कौन अफसर कैसे इन्फॉर्मेशन देगा, कौन अफसर क्या करेगा, उसकी क्या पावर्स है, पब्लिक की क्या पावर्स है, वो रूल्स में होता है, जो कि एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी कभी भी बना सकती है। बैठे बैठे एक दिन में पास हो जाएगा और उसका देश को पता भी नहीं चलेगा। अब अगर ये कानून रद्द हो जाते हैं और दोबारा ये इनकी नीयत खराब होती है और ये बनाना चाहते हैं, तो पहले इनको ड्राफ्ट बनाना पड़ेगा, उसको नोटिफाई करना पड़ेगा, उसमें दो महीने जाएंगे, आंदोलन दोबारा खड़ा हो सकता है, फिर उसको स्टैंडिंग कमेटी में भेजना पड़ेगा, लोकसभा में लाना पड़ेगा, राज्यसभा में लाना पड़ेगा, प्रेसिडेंट के पास जाएगा। तो ये इसमें इनका चार पाँच महीने का समय और जाएगा, जिसके जिसके दौरान जो किसान आंदोलन है ऐसे ही दोबारा खड़ा हो सकता है। तो ये नोटिफिकेशन वाला हम इनको लॉलीपॉप लेके जाना नहीं चाहते, हम तो इसे रद्द ही करा के जाएंगे।
अच्छा, आज जिस तरीके से जो टोल फ्री हल्ला बोल जो था किसान नेताओं की तरफ से, उसको कैसे देख रहे हैं आप? सक्सेस?
मैम, ये सिंबल्स बन चुके हैं पब्लिक की एक्सप्लॉयटेशन के। तो इसकी वजह से जब एक बार तोमर जी ने और एक बार अमित शाह जी ने, अमित शाह नहीं तोमर जी ने ये कहा किसान यूनियन की मीटिंग में कि जैसे आप मेरे पीछे पड़े हुए, अगर मैं मान गया तो अंबानी अडानी आ जाएंगे, वो मुझे आ, आ, उनको संभालना मुश्किल हो जाएगा। इनके मुंह से ये बात मीटिंग मीटिंग में निकला, स्टेज से राजेवाल साहब ने बोला है और मतलब कि जो मीटिंग अटेंड करते हैं उन्होंने बोला हुआ है ये कि तोमर साहब ने ये बोला।
ये मीटिंग में आ,
तो ये चीज़ें जब उनको उनका डर है तो why not strike at them. तो हमें सीधा उनके साथ ही खिलाफ ही जंग खोलनी पड़ी ना, हमें तो उनके खिलाफ मोर्चा नाम लेके लेना पड़ा क्योंकि वो सिंबल्स बन चुके हैं क्रोनी कैपिटलिज्म।
टोल फ्री की मैं बात कर रही हूँ, आज जो टोल फ्री है उसके पीछे मकसद सिर्फ एक आक्रोश दिखाना सरकार को किसी भी तरीके से कि
जी मैम, वो आक्रोश दिखाना ही है और पब्लिक को एहसास कराना है कि आप ये कर सकते हो और आपका रोड पे अधिकार है, हमारे वे ऑफ ट्रैवलिंग को ये ऑब्स्ट्रक्ट नहीं कर सकते और हमसे जो मनमानी कलेक्शन कर रहे हैं, ये जो सिंबॉलिक चीज़ें हैं, एक दिन का किया है, आगे और भी बढ़ सकता है। जैसे जैसे जथेबंदियाँ कॉल देंगी पब्लिक करेगी और जैसे जैसे पब्लिक को इसकी आदत पड़ेगी और जैसे जैसे उनको इनसे निजात मिलेगी, जो एक्स्ट्रा टैक्सेस उन पर लाद दिए गए हैं, तो उनको ये चीज़ें बढ़ती जाएंगी धीरे धीरे। जैसे पंजाब में पहले से टोल फ्री है।
बिल्कुल, बहुत महत्वपूर्ण सवाल और उन सवालों के जवाब देता हुआ आम किसान, आम किसान, आम युवा, वो पढ़ा लिखा है, वो उसको समझ आती है, वो समझाने की कोशिश में था और हम समझने की कोशिश में थे दर्शकों तक ये बात पहुंचाने की कि किस तरीके से हर आदमी, चाहे वो युवा है चाहे बुजुर्ग है, वो इस आंदोलन को किस तरीके से देखता है। सबका अपना अपना नज़रिया है, हम उन नज़रियों को टटोलने की कोशिश में हैं और ये जो हमारी जो अ, लोगों को जानने की, समझने की, परखने की जो हमारी जो एफर्ट्स है, हमारी जो जर्नी है, वो आगे भी इसी तरीके से चलती रहेगी। हम आगे चलते हैं और कुछ और लोगों से बात करते हैं। अभी के लिए इतना ही।